नमो नमः। Sanskrit पाठशालायां स्वागतम समेषाम। Sanskrit Paathshala की कक्षा में आज बात उच्चारण की, पर आज कुछ अक्षरों को ध्यान में रखते हुए उच्चारण से पहले बात उच्चारण के गणित की या उच्चारण के व्याकरण की। जी हाँ, हम कई बार शब्दों के उच्चारण के क्रम में कुछ अक्षरों पर समग्रता से अधिक जोर देते हैं, जिसे उच्चारण के व्याकरण के अनुसार महाप्राण इस शब्द के नाम से जाना जाता है, और कई बार कुछ अक्षरों पर समग्रता से तुलना में कम जोर डालते हैं, जिसे अल्प प्राण इस शब्द के नाम से हम जानते हैं। ये अल्प प्राण और महाप्राण वाले अक्षर कौन से हैं, आइए ये कुछ उदाहरणों से समझ लेते हैं। देखिए, साधारण तौर पर यह अभी पहले जान लेते हैं। देखिए, पांच अक्षरों के समूह को हम वर्ग कहते हैं और उस वर्ग में जो अक्षर सर्वप्रथम होता है तो उस वर्ग का नाम उसी अक्षर से हो जाया करता है। यह आप जानते ही हैं। जैसे हमने कहा क वर्ग, तो इसका अर्थ है कि क इस अक्षर से ङ तक के कुल पांच अक्षर क वर्ग इस नाम से जाने जाते हैं। इसी तरह से अन्य वर्गों को भी आप समझ लें, यानी च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग। इनके बारे में जानकर उस उस वर्ग के पांच अक्षरों को आप ध्यान में रख लें। और अब लौटते हैं अल्प प्राण और महाप्राण के प्रकार के बारे में। इन्हीं वर्गों में कौन से अक्षर हैं अल्प प्राण और महाप्राण, आइए सबसे पहले यह देख लेते हैं। क वर्ग में क, ख, ग, घ और ङ ये अक्षर होते हैं और यहाँ अल्प प्राण है क, ग और ङ ये तीन अक्षर, और यही ख और घ ये दो अक्षर महाप्राण इस नाम से जाने जाते हैं। इसी तरह च वर्ग में च, छ, ज, झ और ञ ये अक्षर होते हैं और यहाँ अल्प प्राण है च, ज और ञ ये तीन अक्षर अल्प प्राण है, और यहीं छ और झ ये दो अक्षर महाप्राण इस नाम से जाने जाते हैं। और फिर ट वर्ग में ट, ठ, ड, ढ, ण ये अक्षर होते हैं और यहाँ अल्प प्राण है ट, ड और ण ये तीन अक्षर, और यहीं ठ और ढ ये दो अक्षर महाप्राण इस नाम से जाने जाते हैं। इसी तरह त वर्ग में त, थ, द, ध, न ये पांच अक्षर होते हैं और यहाँ अल्प प्राण है त, द और न ये तीन अक्षर, और यहीं थ और ध ये दो अक्षर महाप्राण इस नाम से जाने जाते हैं। और फिर प वर्ग में प, फ, ब, भ, म ये अक्षर होते हैं और यहाँ अल्प प्राण है प, ब और म ये तीन अक्षर, और यहीं फ और भ ये दो अक्षर महाप्राण इस नाम से जाने जाते हैं। और पांच वर्गों यानी क से प वर्ग के इन अक्षरों के बाद भी कुछ अक्षर हैं जिन्हें महाप्राण और अल्प प्राण के भेद में रखा जाता है। आइए अब यह देख लेते हैं। स, श, श और ह इन अक्षरों को उच्चारण के क्रम में महाप्राण वाले अक्षरों के रूप में जाना जाता है। और इसी तरह य, र, ल और व इन अक्षरों को उच्चारण के क्रम में अल्प प्राण वाले अक्षरों के रूप में जाना जाता है। तो आज आपने जाना उच्चारण के व्याकरण वाली कक्षा में अल्प प्राण और महाप्राण वाले अक्षरों के बारे में। तो आप अभी ध्यान रखिए इन अक्षरों का, क्योंकि हम अगली कक्षा में जानेंगे कि कैसे इन अक्षरों को जानने के बाद हम अपने उच्चारण में अनवधानता यानी असावधानी या अशुद्धि को परे रखते हुए अक्षरों के उच्चारण को शुद्ध, परिष्कृत या समग्रता से कहें तो संस्कृत रख सकते हैं। तावत् पुनर्मिलामः अग्रिमायां कक्षायां। नमो नमः।